assalamualaikum friends, welcome to my cooking with ApS. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ बेबी पोटैटोस palak pulao. ये बहुत ही मज़ेदार और बहुत टेस्टी बनकर तैयार होता है। इसे आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और ये सर्दियों के मौसम में जब छोटे आलू आते हैं तो इसे बनाया जाता है। इसका टेस्ट बहुत अलग और बहुत अमेजिंग होता है। इसे बनाना बहुत सिंपल है। ये आप लोग एक बार बनाएंगे तो बाकी सारे pulao बनाना भूल जाएंगे। तो चलिए अब इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने यहाँ पर लिया है पालक, तकरीबन ये दो से ढाई सौ ग्राम है। इसे हमने अच्छे से धुल लिया है और इसे बारीक काट लेना है। इस बात का ख्याल रखें कि palak pulao में बिल्कुल ताज़ा पालक का इस्तेमाल किया जाता है। हमने यहाँ पर सभी को काट लिया है। अब एक बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। हमने यहाँ पर दो कप चावल लिया है, तकरीबन ये चार सौ ग्राम है। इसे अच्छे से हमने धुल लिया है। धुलने के बाद इसमें पानी डालकर आधे घंटे के लिए भिगोने के लिए छोड़ दिया है। तो चलिए अब आगे देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमने आलू लिया है। ये बिल्कुल छोटे-छोटे साइज़ के आप देख सकते हैं। ये आलू बाकी दिनों में नहीं मिलते हैं, सिर्फ सर्दियों के मौसम में मिलते हैं। यहाँ पर जितने आलू हैं सभी को एक फॉक से इस तरीके से कर लेना है और जो आलू बहुत ज़्यादा छोटा है उसे आप छोड़ दें। इसी तरीके से सभी आलू में कर लेना है। यहाँ पर हमने सारे आलू को तैयार कर लिया है। तो अब इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने पानी ले लिया है एक बर्तन में। जितना चावल है उसका तीन से चार गुना पानी लेना है और उसमें दो तेज़पात, दो लौंग, एक दालचीनी, एक हरी इलायची और एक बड़ी इलायची हमने डाल दिया है। उबाल आने तक इसे हमने ढक दिया। उबाल आ चुका है। तो इसमें जितने भी मसाले हैं सभी को निकाल लेते हैं और जो चावल हमने भिगो के रखा था इसमें डाल देना है। अब इसमें एक बड़ा चम्मच नमक ऐड कर रही हूँ और आधी छोटी चम्मच नींबू का रस। नमक और नींबू का रस डालने के बाद एक बार अच्छे तरीके से चला लेना है, बिल्कुल हल्के हाथों से चलाना है। अब इसमें एक उबाल आने का हमें इंतज़ार करना है। आप देख सकते हैं कि इसमें बहुत अच्छे तरीके से उबाल आ चुका है। तकरीबन ये हो चुका है। तो इसे एक बार मैं चेक कर लेती हूँ। तो इसमें जब दो कन्नी रह जाएगा तो आपको फ्लेम को ऑफ कर देना है। तो ये देखिए सिर्फ दो कन्नी बच रहा है। तो यहाँ पर हमने फ्लेम को ऑफ कर देना है और इसका सारा पानी निकाल लेना है। तो हमने यहाँ स्ट्रेनर में चावल को निकाल लिया है। अब यहाँ पर हमने एक बर्तन ले लिया है जिसमें हमें pulao पकाना है। तो यहाँ पर पचास ग्राम हमने बटर ऐड किया है। इस pulao को बटर में बनाया जाता है। तो डालने के बाद चारों तरफ से इस तरह से फैला दें ताकि बटर जले नहीं। अब इसमें कुछ खड़े गरम मसाले हम ऐड करेंगे। तो एक छोटी चम्मच हमने ज़ीरा ले लिया है, साबुत ज़ीरा, एक स्टार एनिस और दस से बारह काली मिर्च, एक दालचीनी, दो हरी इलायची।
सभी चीज़ों को डालने के बाद कुछ सेकंड के लिए चला लेना है। ऐसा इसलिए करते हैं कि सारे गरम मसाले का फ्लेवर मक्खन में आ जाए। अब इसमें कटा हुआ एक मीडियम साइज़ का प्याज ऐड कर देना है। इसे बिल्कुल बारीक काटना है। प्याज में कलर चेंज होने तक इसे चलाते हुए फ्राई करना है। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर कलर चेंज हो गया है। बहुत ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है। अब इसमें हम आलू ऐड कर देंगे। आलू के साथ हम जब प्याज को पकाएंगे तो प्याज में भी कलर गोल्डन आ जाएगा। तो आलू को डालने के बाद बहुत अच्छे तरीके से फ्राई करना है। अगर ज़्यादा क्वांटिटी में इस pulao को बनाना है तो थोड़ा बहुत रिफाइंड तेल का इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन हाँ, बटर का इस्तेमाल ज़रूर करें, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप देख सकते हैं कि प्याज के साथ आलू बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है। ये देखिए, आलू पर बहुत प्यारा सा कलर आ गया है। ये बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसमें थोड़ा सा मसाला जाएगा, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। ये दो मसाले के अलावा कोई मसाला का इस्तेमाल नहीं करना है। बस ये दो मसाले से इस pulao का टेस्ट बहुत अमेजिंग होता है। जब सूखे मसाले आप ऐड करें तो फ्लेम को बिल्कुल स्लो कर दें और स्लो फ्लेम पर कुछ सेकंड के लिए चला लें। उसके बाद हमने यहाँ पर पानी ऐड कर दिया आधा कप और पसंद के मुताबिक नमक डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर लें और इसे ढक कर आलू गलने तक पका लें। ये ख्याल रहे कि चावल में पहले से आपने नमक का इस्तेमाल किया है। इस पॉइंट पर नमक सब्ज़ी के मुताबिक ऐड करें। तो सब्ज़ी को ढककर हमने पका लिया है, इसे मैं चेक कर लेती हूँ। देखिए बहुत अच्छे तरीके से ये आलू गल चुका है। तो अब इसमें हम पालक ऐड कर देंगे। इसे ऐड करने के बाद आलू के साथ बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। इस पॉइंट पर फ्लेम को हाई कर देना है, लेकिन हाँ, यहाँ पर पालक को पकाना नहीं है, आलू के साथ अच्छे से मिक्स कर लेना है। जब ये पालक थोड़ा हो जाए तो अब हम इसमें चावल ऐड कर देंगे। यहाँ पर हमने चावल को ऐड कर दिया है। अब इसे एक लेयर में कर देना है। हमने मसाले में मिर्च का इस्तेमाल नहीं किया है, आप चाहो तो वहाँ पर हरी मिर्च का इस्तेमाल करें। तो हमने यहाँ पर चार मिर्च ले लिया है, बीच से चीरा लगा लिया और इस तरीके से कर देना है। बस ये हो गया। अब इसे ढककर दस मिनट के लिए लो फ्लेम पर दम देना है। दस मिनट हो चुका है, फ्लेम को हमने ऑफ कर दिया है। उसके दो मिनट के बाद मैं इसे चेक कर रही हूँ। ये इतना ज़्यादा टेस्टी pulao होता है कि जो एक बार खा ले तो वो टेस्ट को कभी नहीं भूल पाएंगे। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं कि कलर कितना खूबसूरत आया है बिरयानी पर और ये बहुत ज़्यादा टेस्टी और मज़े का लगता है। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और फीडबैक ज़रूर दीजिए। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कीजिए। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Baby Potato Palak Pulao बनकर रेडी हो चुका है। Thanks for watching. फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अभी के लिए लेती हूँ इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।